नमस्कार साथियों, मैं राकेश प्रजापत आज आप सबके लिए एक नई staff nurse and paramedical vacancy लेके आ गया हूं। और इस वैकेंसी की सबसे अच्छी बात यह कि गवर्नमेंट की परमानेंट वैकेंसी आप सबके लिए होने वाली है। तो भर्ती की पूरी इन्फॉर्मेशन लेने के लिए वीडियो में शुरू से एंड तक बने रहना, वीडियो को कहीं भी स्किप नहीं करना है। सभी नर्सिंग और पैरामेडिकल फ्रेंड्स वीडियो को शेयर जरूर कर देना और चैनल को अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके पास मेरा बेल आइकन दबा दे ताकि नर्सिंग ट्रेंड के आने वाले वीडियो को भी मिस नहीं करोगे। गाइस, वैकेंसी को निकाला Professional Examination Board Madhya Pradesh ने, तो आपकी जो जॉब लोकेशन है वो एमपी मध्य प्रदेश में होने वाली है। सबसे पहले आपको Professional Examination Board Madhya Pradesh की जो ऑफिशियल साइट है वो ओपन कर लेनी है। साइट आपको नहीं पता है तो फेसबुक पे अपना पेज है nursing trends नाम से, उस पेज पे मैंने इस साइट का लिंक दे दिया है। उस लिंक पे क्लिक करते ही सीधे इस टाइप के होम पेज पे आप पहुंच जाओगे। ये Professional Examination Board Madhya Pradesh की ऑफिशियल साइट का होम पेज है, आपको ध्यान दे लेना है। यहाँ पे लेटेस्ट अपडेट सबसे ऊपर ही ऊपर दिया गया है। ग्रुप फाइव की ये पोस्ट है जिसमें pharmacist, lab technician and other post है, जिसमें स्टाफ नर्स की सबसे ज़्यादा पोस्ट होने वाली है। कितनी पोस्ट होने वाली है, क्या क्या पूरी चीज़ें होने वाली है, वो सब बताने वाला हूँ। तो गाइस, इसी नोटिफिकेशन को आपको डाउनलोड करना है और यहाँ पे ये रूल बुक दी गई है और ये एडवर्टाइजमेंट भी दिया गया है। तो अपने सीधा रूल बुक को ही डाउनलोड कर लेते हैं, पूरी इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं। यहीं से आपके ऑनलाइन फॉर्म भी फिलअप होने स्टार्ट हो जाएंगे, इसी लिंक से आपके फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। तो ये नोटिफिकेशन है वो अपने सामने ओपन होकर आ गया है। इस नोटिफिकेशन में सारी चीज़ें आपके सामने आ जाएगी। Professional Examination Board Bhopal Madhya Pradesh की वैकेंसी है जिसमें staff nurse, lab technician, pharmacist grade second and other post होने वाली है। कितनी पोस्ट होगी, क्या क्या पोस्ट होगी, सारी बात करेंगे। परमानेंट वैकेंसी होने वाली है, गवर्नमेंट की वैकेंसी आपकी होने वाली है। तो यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन पत्र भरवाए जाएंगे और दस दस दो हज़ार बीस से आपके जो आवेदन पत्र है वो स्टार्ट हो जाएंगे। चौबीस दस दो हज़ार बीस तक ये फॉर्म भरे जाएंगे और आवेदन पत्र में संशोधन है वो दस दस दो हज़ार बीस से हो जाएंगे और जो संशोधन करने की लास्ट डेट है वो आपके उनतीस दस दो हज़ार बीस रहेगी। और एग्ज़ाम की डेट और दिनांक और दिन भी यहाँ पे दे दिया गया है। तो एग्ज़ाम है वो आपका सोलह दिसंबर से स्टार्ट होकर सत्ताईस दिसंबर दो हज़ार बीस तक होगा। काफ़ी पोस्ट है तो सोलह दिसंबर से स्टार्ट हो जाएगा और सत्ताईस दिसंबर दो हज़ार बीस तक आपके ऑनलाइन एग्ज़ाम होने वाले हैं। परीक्षा के लिए शुल्क लगेगा जिसमें जो अनरिजर्व के कैंडिडेट्स हैं उनको पाँच सौ रुपये की यहाँ पे एग्जामिनेशन फीस देनी पड़ेगी और जो मध्य प्रदेश के कैंडिडेट्स हैं, जो अनुसूचित जाति, जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, निःशक्त जन है, उनके लिए ढाई सौ रुपये की फीस देनी पड़ेगी। और जो बैकलॉग की भर्ती है उसके लिए कोई फीस आपको नहीं देनी पड़ेगी, लेकिन सीधी जो भर्ती है उसमें इस टाइप की पाँच सौ रुपये की और ढाई सौ रुपये की फीस आपको देनी पड़ेगी। ऑनलाइन फॉर्म भरना है आपको।
और जो कियोस्क है, जो ई मित्र है, वहाँ से फॉर्म भरना है। साठ रुपये का शुल्क आपका ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए लगेगा। एमपी ऑनलाइन से आप फॉर्म भर सकते हैं और प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड की जो साइट है उससे भी भर सकते हैं। और बीस रुपये आपके फॉर्म फिलअप करने की फ़ीस भी लगने वाली है और ऊपर जो एग्ज़ाम की फ़ीस है वो अलग से रहने वाली है। इसके अलावा यहाँ पे जो दो पारियों में एग्ज़ाम होगा उसके बारे में भी लिख दिया गया है कि दो दो घंटे का आपका एग्ज़ाम होगा। और सबसे जो बड़ी शर्तें हैं इस वैकेंसी की वो बता देते हैं। आपके पास आधार कार्ड होना बहुत ही ज़रूरी है, तभी आप इस वैकेंसी में अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो आप पंजीयन करवा दें और उसमें आपका मोबाइल नंबर अपडेट होना चाहिए। इसके अलावा आपके पास जो भी जो वैलिड आईडी कार्ड है उसमें आपका नाम, फोटो और जो मोबाइल नंबर है, ईमेल आईडी है, वो सभी के सभी आप इसमें अपडेट होनी चाहिए गाइज। इसके अलावा जो मेन शर्त और सबसे बड़ी शर्त है जो अदर स्टेट के कैंडिडेट्स के लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है, वो इसमें लिखी गई है कि उपरोक्त सभी पदों के लिए अभ्यर्थियों को मध्य प्रदेश राज्य के रोजगार कार्यालय में जीवित पंजीयन होना चाहिए। यानी इस पोस्ट के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं, जो पोस्ट मैं आगे बताने वाला हूं, जिसमें staff nurse, male staff nurse, radiographer, pharmacist और पैरामेडिकल पोस्ट होने वाली है, तो इसमें जो मध्य प्रदेश का रोजगार कार्यालय है उसमें आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, तभी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो ये होगी है मेन मेन शर्तें। उसके बाद में गाइज यहाँ पे एग्जामिनेशन बोर्ड की जो अलग अलग पोस्ट है उसके बारे में है। पोस्ट का क्वालिफिकेशन आपको बता देता हूँ कि किस तरह से कितनी पोस्ट यहाँ पे रहने वाली गाइज, उसके आधार पे आप यहाँ पे डिसाइड कर सकते हैं। गाइज यहाँ पे 2150 टोटल पोस्ट रखी गई है, जिसमें अलग अलग कैटेगरी वाइज और पद वाइज जो पोस्ट है वो आपकी डिस्ट्रीब्यूट कर दी गई है। तो ये आ गई है पोस्ट की अपने सामने सूची, जिसमें स्टाफ नर्स है वो 525 पोस्ट रखी गई है, पुरुष स्टाफ नर्स की 222 पोस्ट रखी गई है, ईसीजी टेक्नीशियन की यहाँ पे 5 पोस्ट रखी गई है, रेडियोग्राफर टेक्नीशियन की 233 पोस्ट रखी गई है, लेब असिस्टेंट की 155 पोस्ट रखी गई है और यहाँ पे रेडियोथेरेपी टेक्नीशियन है उसकी भी 48 पोस्ट यहाँ पे रखी गई है। इसके अलावा अब अपने सामने पोस्ट आ जाती है लेब अटेंडेंट की है, radiotherapy technician, lab technician, OT technician और technical assistant, technical assistant, occupational therapist, ortho technician, OT assistant, OT assistant के लिए अलग से पोस्ट है और रिफ्रैक्शनिस्ट है, डायलिसिस टेक्नीशियन के लिए है। उसके अलावा प्रोस्थेटिक्स एंड ऑर्थोडोक्टिक टेक्नीशियन है, फार्मासिस्ट ग्रेड सेकंड की भी यहाँ पे पोस्ट है, 67 पोस्ट रखी गई है। डार्क रूम असिस्टेंट की भी पोस्ट यहाँ पे रखी गई है, anaesthesia technician, cardiothoracic technician, dental hygienic, dental mechanic, dental technician और नेत्र सहायक, speech therapist, physiotherapist, dresser, dresser two, TB and chest health visitor की पोस्ट की है, पशु चिकित्सा अधिकारी, नर्सिंग सिस्टर की भी यहाँ पे टोटल 6 पोस्ट रखी गई है। और इसके अलावा डिक्टेशन हॉल, मिडवाइफ, एएनएम की भी यहाँ पे पोस्ट रखी गई है, 3 ही पोस्ट रखी गई है। प्रयोगशाला सहायक की भी पोस्ट रखी है और फार्मासिस्ट ग्रेड की भी यहाँ पे 2 पोस्ट रखी गई है। तो इस प्रकार से 2150 टोटल पोस्ट इस वैकेंसी में होने वाली है।
तो गाइस जो भी पोस्ट मैंने ऊपर बताई है, इन पोस्ट के लिए जो भी डिप्लोमा या डिग्री चाहिए होता है वो कॉमन चीज़ें होती है, आपको पता होना चाहिए। जैसे स्टाफ नर्स के लिए जीएनएम बीएससी अप्लाई कर सकते हैं, ईसीजी टेक्नीशियन के लिए ईसीजी का डिप्लोमा होना चाहिए, रेडियोग्राफर के लिए डिप्लोमा होना चाहिए। तो ये सब डिप्लोमा डिग्री आपको चाहिए चाहिए। इसके अलावा मध्य प्रदेश जो काउंसिल है, जैसे स्टाफ नर्स के लिए मध्य प्रदेश नर्सिंग काउंसिल का रजिस्ट्रेशन चाहिए और जो पैरामेडिकल पोस्ट है उनके लिए मध्य प्रदेश की जो पैरामेडिकल काउंसिल है उससे रजिस्ट्रेशन आपका हो तभी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ये मेन शर्तें रखी गई है। और यहाँ पे मध्य प्रदेश का जो रोजगार कार्यालय है उससे आपका पंजीकरण भी होना चाहिए, तभी आप इस वैकेंसी में अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइस पूरी शर्तें इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके आप पढ़ सकते हैं। जब आप श्योर हो जाएं उसके बाद में आपको दस दस दो हज़ार बीस से ऑनलाइन फॉर्म फिलअप कर देना है और दिसंबर में आपके सोलह दिसंबर से सत्ताईस दिसंबर एग्जाम होने वाला है। इस वैकेंसी की लगभग पूरी इन्फॉर्मेशन आप समझ गए होंगे। फिर भी कोई सवाल आपके मन में है तो फेसबुक पेज nursing trends में जाए और उसके मैसेंजर में जाकर मुझे मैसेज करें, मैं रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। जल्दी हाजिर होता हूँ नेक्स्ट वीडियो के, तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। Thank you friends.